यह है आर्वान फाइब एम मोडल जो भी लॉंच हुआ है इसके बारे में सारा फुल रिव्यू करेंगे और हम इसके बारे में बताएंगे और कितने रुपे डॉन पेमेंट करना है और कितने रुपे का यह कैस पेमेंट है यह सारे कुछ हम अभी बताएंगे चलो वीडियो अब आज मैं आगया हूं यहां का सोरूम में तो देख सकते हैं यह जो नया मोडल अभी जो एम आड़ वन फाइब एम मोडल लॉंच हुआ है तो चेक कर सकते हैं इसका रिव्यू करेंगे हम आपको बताएंगे क्या-क्या वेडिफिकेशन और क्या-क्या वाई पहली बाद पहली होता है कि आरवन फाइब ले और यह आरवन फाइब का एम बर्जन है आप मोडल का विल्कुल नवा बर्जन भर कर आया है चेक कर सकते हो आप और हैंडल लिक का चेक करेंगे देखो यदी दियो इसके पी बैजिं दिया हुआ है R-1 R-1.5 M चेक कर सकते हो और मीतर गार आप चेक करो और एक आड़ पर तंकी दियो डिखो R-1.5 तंकी पर ही बैजिं दिया हुआ है चेक करो, टंकी का प्रीक गार 목ष एक गार लुक चेक करो पर चाभी ओन करने का बात देखो एक वर आप मीटर का लूक और एक पर हैंडल ये देखो एक वर आप पर तंक्ती का देखो खल जो अधर इदर सीलब करो आप हैं चेक कर सकते हो आप और यमा का यहाइजी एक वर दोनो लगा हुए आद एक अप मुक चेप करो यह आर्वान फाइब एम है एक सो पर्टपन एम इंजन के साथ जो चेप कर सकते हैं गाड़ी ब्लू कलर का नीचे दिया हुआ है पिछले पहिये में पर चेप कर सकते हो आप एक वार मैं आपको गाड़ी का वोगरॉन करवा दे रहा हुँ यह देखो पिछे का देखो एक वार आप पिछे का लूप कुछ इस पर कार लग रहा है और साइड रूप देखो आप इंडिकेटर दे रखा उपर यह जो भी नए डिजान में है छोटे-छोटे वह दे रखें लाइफ यह देखो अपर दो लाइफ को राट तो थे करती है भो भी दे रेकए रहा आको और यह कीचड ठाना लग इसके लिए इसकर पिछेगा डिप्रेक है वह देखो आप दख सकते में एई-ई-ईस में इसब्रेक है चेंप कर सकते आप और कुछ साइड लूप कुछ इ वे सब्सक्राइब में। जाएगा थंडा करने के लिए यह चेप कर सकते हो आप और साइड लूप चेप करो आप अगर यह गाड़ी आपको लेना है तो आप हाइस आपको डॉन पेमिंट मात्रे पच्पन से साथ हजार रुपे डॉन करना पड़ेगा आपको और आप यह गाड़ी आप घर पे ले जा सकते हो तो फिर साइड लुक और फाइब एम मोडल का आप देख सकते हो यह वीडियो कैसा लग रहा जरूर बताना अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब एम लाइक जरूर करें और ज्यादा ज्यादा